है अब्रीवान वेलकम बैक टू मैं चैनल तो फ्रेंस कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगी तो जी आज मॉर्निंग में उठते के साथ थोड़ा समय ने अपना रूटीन चेंज किया है क्योंकि उठने के बाद सिदे किचन में आ जाती थी क्योंकि बच् यह तेयारी करना ज़रूरी था अब अभी थोड़ा सा रूटीन मैंने चेंज कर लिया है क्योंकि गर्मियों बहुत जादा बढ़ गई है और आट बजे के बाद ही धूप इतनी तेज हो जाती है कि फिर घर के काम करना मुस्किल हो जाता है खासकर जाड़ू पोच्छा जो इसलिए मैं उटकर सबसे पहले जो घर की क्लीनिंग डस्टिंग है वह वाला काम निपटा ले जिए और उसके बाद अराम से किचन के काम फिनिस कर दहीं हूँ तो आज वही सूब अपने टाइम से उटकर जो भी घर में क्लीनिंग डस्टिंग वाला काम था वो खत्म किया और अब मैं आ गई हूँ नास्ता बनाने तो एक तरफ मैंने बैठाया है आलू चना की सबची और दूसरी तरफ आटा गुतना मैंने स्टार्ट किया है क्योंकि बच्चे उट गया थे तो फटावट उनके लिए नास्ता रेडी कर देती हूँ आ सफेशली सुबह का नास्ता को भी विडर में अगी गर्मा-गर्म मीले तो फिर बाती कुछ और होती है इसलिए मेरे ही आट खास कर सुबह का नास्ता मैं ट्राइं करती itself कि बच्चे जैसे जैसे खाने बैटे वैसे वुइसरे मैं बना को रिदू करें आखिझे हैं और अच शुब हो जाते रहहें लिए एक आध दो रूटी ज़ो भी बना ये वो उन्हों नहीं कॉखाया यba तो बच्चे से खाना चाहिए बस हम जो मा खुती है हमारा मेन मकसद तो यह एक भी खाना बनाते हैं कि बच्चे एटलिस्ट अच्छे से खाएं ताकि उनका पेट भरा हुआ रहा है तो आटा लगाने के बाद मैंने उसे 15 मिनियर तक छोड़ दिया था ताकि अच्छे से आटा सेट हो जाए और उसके बाद मैंने पूरिया बनाने स्टार्ट कर दी है तो आज तो ऐसे मैं पूरिया नहीं बनाती हूँ कोई special occasion रहता है या फिर बच्चों के school रहते हैं तो week में एक बार मैं बना दीती हूँ क्यों कि ज्यादा तेल में तलाब होना खाना मुझे नहीं पसंद है और खासकर गर्मियों के दिन में तो इसलिए कोसिस करती हूँ कि एकदम बना के बराबर बनाओं हाँ अगर कोई occasion है या अगर कोई फंसन है घर में या कभी बच्चों का मन क्या या इनका मन क्या तो फिर बना देती हूँ तो आज बच्चों का मन था कि उन्हें नास्ता में पूरिया चाहिए तो इसलिए special तैयारी चल रही है ने तो simple से वही बच्चों का नास्ता हो गया था और में भी फ्री हो गई थी कि एइट यसट बच्चों ने खा लिया तो अब मैं फ्री हूँ आ राम से मैंमने निश्विन से अपना काम कर सकती हूँ तो मैं आगे ती छत गद्दे लेके क्योंकि अभी धूप काफी अच्छी आ रही है और काफी तेज आ रही है तो जब ऐसी धूप निकलती है न तो कोशिस यही करिए कि जो आपके घर के गद्दे हैं तक्किये हैं उन सब को बीच-बीच में धूप जरूर दिखा दिया इससे क्या benefit होता है न अगिर हमारे घर में रूई से बने हुए गद्दे तक्ये हैं तो इनकी lifetime बढ़ जाती है बार बार अगिर आप इने बीच-बीच में धूप दिखा रहे हो तो और second जो इनके अंदर रूई हो रहती है न वो एक time के बाद बैट जाती है एक जगा करना नहीं होगा उसके बाद नेक्ट में फिर दुबारा से किचन आ गई थे किचन वाले ड्यूटी तो ऐसी है जो कभी खत्म होती नहीं है वापस कुछ ना कुछ काम से किचन में हमें लगना ही पड़ता है तो काफी टाइम से मैं एक चीज गौर कर रहे थी कि जब भी मैं कोई सबजी बनाती चाट बनाती या राहता बनाती अभी तो गर्मी आ गई है तो राहता तो हर घर में आपको मिलेगा तो भुना हुआ जीरा पाउडर की मुझे बहुत जरूरत पड़ती तो और मुझे बार बार क्या करना पड़ता था तावा में थोड़ा सा फ्राइ कर जीरा को और फिर कूट के या ग्राइंड करके उसका यूच करती तो उससे क्या होता था मुझे डेली वह मैनत करना पड़ता था तो डेली मैनत करने सच्छा है कि एक ही दिन आप यह सारे जंजटों को खतम करो और आराम से आप चाहें दस दिन के लिए बनाओ पंदरा दिन के लिए बनाओ तब तक निश्टियंत रहो क्योंकि डेली फिर फिर फ्राय करना जीरा को भूंजना फिर उसे ग्राइंड करना या कूटना फिर उसका यूच करना उसमें काफी टाइम जाता है तो जब हम हाउस वाइप घर से रिलेटेड कोई भी चीजे करती है ना तो हमे कि एक दिन मैं लगती हूं ताकि बाकी जो दिन है उसके लिए मुझे रिस्ट मिल जब भी मुझे जरूरत हो फटक से में निकालू और यूच कर लूँ तो इसलिए मैंने ये तरीका अपनाया है तो जो जीरा था उसमें से आधा जीरा मैंने वैसे ही छोड़ दिया है और आ देली मुझे ये प्रॉब्लम हो रही थी कि डेली मुझे जोरूरत पढ़ती ही पढ़ती तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा भूंज नहीं पढ़ता था और उसमें काफी टाइम चला जाता था तो वही होता है जब हम किसी प्रॉब्लम से गुजरते हैं जब हम किसी प्रॉ मेरा पाउडर मेरा बन कर तयार था और उसे मैंने अच्छे से मेरा एक महीना चल जाएगा और उसके बाद अब मैं आ गई थी रूम में क्योंकि बच्चे स्टडी कर रहे थे एसी वाले रूम में तो एसी प्रॉपर ठंडा नहीं कर रहा था रूम को तो ही मैं आ गई थी पर में लगे वह जरूर्ड चेक कर ले वह अगर गंदा रहता है तो एसी आपका रूम बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगा ठंडा करेंगा और ऐसा नहीं करेंगा और इसे आप साफ कर लो उसके बाद देखो एकदम रूम चिल्ड हो जाना है तो वही था मैं जाली लिया थी ब भाईया को बुलाना पड़ता था और वह इसके लिए 500 चार्ज भी करते था और मैं भी देवी देती थी इतनी बुडबक थी कुछ उसमें आता ही नहीं था कुछ नौलेज ही नहीं था और क्या होता है ना जब भी हम कुछ समान लेते हैं ना दाम देकर अच्छे दामों में जानके भी उसे नहीं जाते हैं चुने की नहीं अगर थोड़ा बहुत अगिर कुछ हो गया तो गया तो इससे अच्छा है कि सर्विस वाले भाईया को यह बुला लो तो वही हमारे साथ भी था तो बटबाद में धिरे-धिरे जैसे थोड़ा बहुत समझ में आया फिर जब बागीर आपके माथा पे जब घर का भार पड़ जाता है ना तो आपको एक एक पैसा कहां से बचाया किस тणिके से वचे वो भी दिमाग में आने लगता है तो फिर ये मैंने यूटूब पे ही देख के सीखा कि कैसे जाली साप करते हैं कैसे क्या करते हैं तो आज खुद मैं कर लेती हूँ लेसी लिए हुए मुझे लगता है छे साथ साल हो गिया तो बस मैंने एक दो बार सर्विस वाले भाईया को बलाया था उसके बाद से मैं खुदी क्लीन कर लेती हूँ जो कि आप लोग भी जानते होंगे ज्यादा टाइम इसमें लगता नहीं है तुरंद बन जाता है तो चलिए फड़ा फट चिप्स की तैयारी करते हैं तो आलू को छील के मैंने दोके रख लिया था बस इसे चिप्स के आकार में कट करना था तो इसके लिए चिप्स बनाने अच्छे से तुरं-तुरंद कट हो जा रहा था तो मैं चलिए फड़ावट बनाती हूं और साती साथ आपके कॉमेंट का एंसर भी देती हूं किनिने कॉमेंट किया था कि प्लीज आप अपने घर के कटन का लिंक दीजिए तो मैं क्या लिंक दू क्या जो मेरे कर अपको मे जो मैंने ओनलाइन एमोजन से मंगाए हैं तो मैं कोसिज करूँगी कि उनका लिंक डाल दूने तो बाकी सब जो जो कटन आप देखते हो जितने भी रूम के वो सारे मैंने लोकल मार्केट से ही जाकर लिये हैं और रीजन ये होता है ना कि ओनलाइन में हमें अच्छे मिल जात है तो मैं ओनलाइन के वज़ाए ओफलाइन लेना ज्यादा पसंद करती हूं क्योंकि ओफलाइन में मैं देख के समझ के छू कर अच्छे से परक के ले सकती हूं ओनलाइन में तो वह उता नहीं है बस हम देखते हैं पसंद करते हैं और रेट उट देखते हैं ठीक है और ले मुझे मिल जाता है मेरे मन मोध तो मैं कोसिस करती हूं गे मैं आफञाइन ही लू हाँ नहीं मिलता है तब मैं जाके सर्च करती हूं तो अगर आप भी कुछ भी घर के लिए ले बार ओल्लाइन की जगा ओफलाइन भी सर्च कर लेना अपने यहां का जो भी आपका लोकल मार्केट होगा एक बार वहां जाके जुरूर देख लेना कोशिस ही करिएगा कि अगर ओफलाइन आपको अच्छी चीजे मिल जाती है आपके हिसाब से आपके बजट के नुसार तो बेटर है आप उफलाइन नी वो चीज लेलो देख समझ के परक्याब लोगी ऑनलाइन में सही में बहुत बार होता है कि हम देखके समझ के मंगातू लेते हैं बट जब आता है घर तो फिर वह में पसंद नहीं आता है तो फिर आप एक्स्चेंज करो रिटर्न करो तो बहु यह कॉमेंट कैंसर देते देते चिप्स मेरे बन गए थे बच्चों नी खाना होना खा लिया था तो अभी वापस से मैं थोड़ी देर के लिए फ्री हूं कि जब बच्चे खाना खा लेते है ना तो मैं बहुत निश्टिंत हो जाते हूं कि एट लिए बच्चों ने टाइम रहता है उनल के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है जितना हो सकंट एक दों कम रूछ करे हरी मिर्चे कर में बहुत ऊ darle मिर्चे जी ज़्याद शीन हैं हम घर में तो इन्हें अगर आप डंटी के साथ रखोगे तो यह खराब हो जाता है मतब ज्यादा टाइम चलता नहीं है तो इसलिए इनकी डंटी निकाल के इने में रख देती हूं तो वही मैं कर देती और साथ ही साथ यह लशून लशूना क? कि जब भी कोई सब्जी बनाने होती है तो अदरक लशून का पेड्यत उसमें जाना ही रहता है तो अध्रक तो चलो कोई नहीं बृत लशून में क्या होता है कि उसे छीले- उस olan और उस्के यूच करो कि जब भी मुझे वह काम लगे तुरंथ हो जाए फटा-फट हो जाए खासकर कहीं जाना होता है और अगर आपको सारी तैयारिया करनी पड़ती है खाना होना बना के जाना पड़ता है तो उससे में बहुत प्रब्लम फेस करना पड़ता है कि चलो लशुन नभी निकाल के छि जिनके चलते मुझे बहुत ज़्यादा टाइम की चेन में देना पड़ता था और हैरान परेसान भी रखती तो चलिए फाइनली आप शुलिशन मिल गया कि क्या कैसे करके रखना है ताकि मेरे कीचन की काम इतले चीजी हो जाए क्यूंकि आपको पता है कि जादा से जादा के साथ इस ब्लॉग को मैं करती हूं यहीं एंड और आप लोगों से मिलती हूं नेक्स्ट ब्लॉग में I hope आज का ब्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा हो तो अच्छा लगा हो फ्रेंड तो फड़वड लाइक करिए शेर करिए और इस चैनल में नहीं आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजीगा तो चलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बाई और आप सब अपना ख्याल रखेगा